दुनिया के स्मार्टफोन मार्केट में रिवोल्यूशन लाने वाली OnePlus ने लॉन्च के साथ ही Apple और सैमसंग की मोनोपोली अपने प्राइस स्ट्रेटेजी के दम पे तोड़ दिया। जहां OnePlus एक एंड्रॉइड जैसे मल्टीपल फीचर्स दे रहा था, वहीं साथ में ही अपने स्लीक डिजाइन और यूजर एक्सपीरियंस के दम पे ये Apple को भी कड़ी टक्कर दे रहा था। साल 2018 में OnePlus अपने 40% मार्केट शेयर के साथ प्रीमियम स्मार्टफोन सेगमेंट में Apple और सैमसंग को बीट कर चुका था, लेकिन आज वही OnePlus का मार्केट शेयर 20% से भी नीचे जा चुका है। जहां OnePlus एक प्रीमियम स्मार्टफोन बनाने के लिए जानी जाती थी, आज वो बजट सेगमेंट में पूरी तरीके से आ चुके हैं। तो इस case study में हम जानेंगे कैसे OnePlus अपना पूरी तरीके से फोकस लूज करती जा रही है और कैसे OnePlus अपने डाउनफॉल की तरफ जा रही है। आइए दोस्तों इस case study को समझते हैं, जिसमें हम समझेंगे OnePlus कैसे बनी दुनिया की सबसे इनोवेटिव कंपनी और आज क्यों ये अपने डाउनफॉल की तरफ है। लेकिन दोस्तों video में आगे जाने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि आप हमारी video देखते भी हैं लेकिन आप उसे सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, इससे हमें बहुत सपोर्ट मिलता है। OnePlus के को फाउंडर की शुरुआत नोकिया से होती है। जब साल 2010 में नोकिया स्ट्रगल कर रही थी तो उस समय इसके को फाउंडर carlpei नोकिया में ही काम कर रहे थे। इसके बाद वो ओप्पो में जाते हैं और ओप्पो में उन्होंने काम करते हुए इंडिया के स्मार्टफोन मार्केट में कई बड़े गैप रियलाइज किए। ये कुछ वैसा ही था जिस तरीके से 2007 में आईफोन लॉन्च करते हुए Apple के सीईओ स्टीव जॉब्स ने मार्केट के कई बड़े गैप्स को रियलाइज किया था। इसी तरीके से carlpei ने देखा कि मार्केट में जो एंड्रॉइड के फोन्स आया करते हैं उनमें फीचर्स तो बहुत ज़्यादा हुआ करता है, लेकिन उसमें डिज़ाइंस की काफ़ी कमी है, इसके साथ ही यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा नहीं होता है। और इसके कंपटीशन में दूसरा जो मॉडल है वो है Apple का। Apple बहुत सारे फीचर्स तो नहीं दिया करती है, लेकिन उनके डिज़ाइंस बहुत ही शानदार होते हैं, इसके साथ ही यूज़र एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा होता है। लेकिन इसके लिए Apple कई गुना ज़्यादा चार्ज किया करती है। और यहीं पे उन्हें मार्केट पे एक बड़ी अपॉर्चुनिटी दिखाई दी कि अगर हम एक मिड रेंज फ़ोन लॉन्च करें जो कि premium segment का हो, जिसमें अच्छे एंड्रॉइड के फीचर्स भी हों, इसके साथ ही उसमें अच्छा डिज़ाइन और अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस भी हो, और इसको हम Apple से थोड़े कम कॉस्ट में लॉन्च करें, तो एक मार्केट में बड़ा रिवोल्यूशन लाया जाता है। इसके बाद carlpei Oppo छोड़ के वन प्ले की शुरुआत करते हैं, जिसमें पांच एम्प्लॉय शुरुआत में रहते हैं। और इन्होंने दिसंबर 2013 में अपना स्लोगन अनाउंस कर दिया, नेवर सेटल। ये सब कुछ ये मूवमेंट ऑनलाइन कर रहे थे क्योंकि इन्होंने एक मार्केट में बड़ा चेंज देखा था कि साल 2010 के बाद जहां स्मार्टफोन्स पहले ऑफलाइन जाके लोग दुकानों पे खरीदा करते थे, लेकिन ई कॉमर्स इंडस्ट्री की शुरुआत होने के बाद अब लोग ऑनलाइन ही फोन सर्च किया करते हैं। तो आने वाला जो फ्यूचर है वो ऑनलाइन का हो सकता है, इसीलिए OnePlus ने अपने सारे मूवमेंट को ऑनलाइन ही रखा। और आप देखेंगे कई सालों तक OnePlus सिर्फ ऑनलाइन ही फोन बेचा कर रही थी। इसके बाद OnePlus ने अपना एक सोशल मीडिया पे कम्युनिटी बनाया जिसमें बहुत सारे लोगों ने OnePlus को ज्वाइन किया एक नए स्मार्टफोन रिवोल्यूशन के लिए। अभी तक OnePlus के पास कोई भी नया फोन नहीं था। इन्होंने अपना सबसे पहला smartphone OnePlus One launch किया। उसके इन्होंने सिर्फ हजार ही पीस बनवाए थे क्योंकि इन्हें लगा था कि मार्केट में अगर ज़्यादा सेल नहीं आई तो हमें काफी बड़ा लॉस हो सकता है। और OnePlus One जैसे ही लॉन्च होता है ये मार्केट में एक बड़ा हिट साबित हुआ।
इसके लॉन्च के साथ ही इनकी सबसे बड़ी स्ट्रेटजी थी कि आप डायरेक्टली OnePlus का फोन नहीं खरीद सकते हैं। इसके लिए आपको आपका कोई फ्रेंड अगर रेफर करेगा OnePlus का फोन तो ही आप OnePlus का फोन खरीद सकते हैं। इसके साथ ही OnePlus का फोन खरीदने के लिए दूसरी जो कंडीशन थी वो ये थी कि आपको अपना मोबाइल फोन तोड़ना होगा और उसका एक वीडियो बना के आपको यूट्यूब पे पोस्ट करना होगा, और अगर आप इन दोनों क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो आप OnePlus के पहले हजार यूजर्स में आ सकते हैं। इसके बाद अगले एक हफ्तों में करीब एक लाख चालीस हजार लोगों ने OnePlus खरीदने के लिए साइन अप कर दिया था। और जहां इन्होंने बोला था कि आपको अपना स्मार्टफोन तोड़ना होगा, तो स्मार्टफोन तोड़ने के इतने ज्यादा केसेस आने लगे कि उन्होंने फिर बोलना शुरू कर दिया कि आप अपना स्मार्टफोन किसी को डोनेट कर दीजिए, आप फोन तोड़िए मत। और OnePlus One को लॉन्च किया जाता है इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। इसकी डिमांड इतनी ज्यादा थी कि लोगों ने ईबे और अमेजॉन पे इसको तीस से चालीस हजार रुपए में भी सेकंड हैंड बेचना शुरू कर दिया। जहां इन्होंने सोचा था कि मेरे हजार फोन भी नहीं बिकेंगे, उस साल के अंत तक इन्होंने करीब चौदह लाख स्मार्टफोन बेचे। जहां इनका मैक्सिमम सेल्स देखे तो चाइना, जापान और नॉर्थ कोरिया से आया था। उस समय तक ये भारत के मार्केट में बहुत बड़ा कोई सेल नहीं जनरेट कर पाए थे, सिर्फ सात परसेंट ही सेल भारत से आई थी। कार्ल पे और उनकी टीम को लगा कि हमने स्मार्टफोन मार्केट को क्रैक कर लिया है, अब ये बहुत ही ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में आ चुके थे। और इसके बाद अब ये OnePlus 2 जब लॉन्च करने वाले थे, वहां पे इन्होंने स्नैपड्रैगन 800 सीरीज प्रोसेसर को चूज किया, जिसमें कई सारे हीटिंग के इश्यूज पहले आते थे, लेकिन इनको लगा कि हम अपने सॉफ्टवेयर के दम पे इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेंगे। मार्केट में लॉन्च होता है जिसका बड़ा डिस्प्ले होता है, फिंगरप्रिंट सेंसर्स होते हैं, लेकिन इसके लॉन्च के साथ ही इसमें लैगिंग और हीटिंग का इशू बहुत ज्यादा बढ़ गया। इस फोन को करीब 20 लाख लोगों ने प्री बुकिंग किया था, लेकिन जब उन्होंने फोन को खरीदा तो उनका एक्सपीरियंस कुछ अच्छा नहीं रहा, क्योंकि प्रोसेसर अच्छा नहीं था, जिस वजह से हीटिंग बहुत ज्यादा हो जा रही थी। अभी तक OnePlus अपने दो फोन लॉन्च कर चुकी थी premium segment में। अब OnePlus सोच रहे थे कि हम मिड रेंज सेक्शन में भी एंटर कर सकते हैं, जहां पे कम कीमत में अगर हम फोन लॉन्च करेंगे तो और ज्यादा लोग हमारा फोन खरीद सकते हैं। और यहाँ पे OnePlus ने OnePlus X launch किया, जो कि एक बजट स्मार्टफोन था, करीब सोलह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का, तीन जीबी रैम और सोलह जीबी स्टोरेज के साथ। लेकिन OnePlus अपने ओवर कॉन्फिडेंस में भूल चुका था कि इंडिया के बजट स्मार्टफोन मार्केट सेक्शन में तो कई सारे ब्रांड हैं, जैसे कि ओप्पो हो गया, वीवो हो गया, एमआई हो गया, इस तरह के कई सारे ब्रांड थे। और OnePlus को लोग पसंद करते थे उसके प्रीमियम प्राइसिंग और उसके प्रीमियम फीचर्स की वजह से। अब वो OnePlus जिसका पहला स्मार्टफोन इतना बड़ा मार्केट का हिट साबित हुआ था, उसके दो अगले फोन मार्केट में बुरी तरीके से क्रैश हो चुके थे। अब इनको लग रहा था कि हम मार्केट में कैसे सर्वाइव करेंगे, और इसके बाद इनकी टीम अपने बेसिक्स पे वापस जाती है। उन्होंने रियलाइज किया कि इस कंपनी को हमने शुरू किया था अपने कस्टमर से फीडबैक लेते हुए, और अब ये अपने कम्युनिटी में वापस जाते हैं और लोगों से पूछते हैं कि हमारे पिछले दो मॉडल्स में क्या कमी रह गई थी, और उन प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करना शुरू करते हैं। और इसके बाद मार्केट में आता है OnePlus 3, जिसमें इन्होंने आप पिछले पुराने कुछ फीचर्स ऐड कर दिए थे, जैसे कि एनएफसी को वापस लाया था, डैश चार्जिंग लाया था, ऑक्सीजन ओएस प्रोसेसर यूज किया था, छह जीबी रैम था और स्लीक डिजाइन उन्होंने बनाया था। इसका इन्होंने प्राइसिंग फिर से प्रीमियम रखा सत्ताईस हजार नौ सौ रुपए का। ये फोन एक और बार हिट साबित हुआ और इसके साथ ही इसी साल इन्होंने एक और दूसरा फोन इसी का लॉन्च किया OnePlus 3T, जिसमें इन्होंने सेल्फी कैमरा को अपडेट किया था और बैटरी और स्टोरेज में भी काम किया था और इसकी कीमत इन्होंने तीस हजार रखी थी। OnePlus अब वापस अपने रास्ते पे आती जा रही थी और उनको अपनी क्लैरिटी हो गई थी कि लोग हमें बजट फोन के लिए नहीं पसंद करते हैं, हमें प्रीमियम स्मार्टफोन के लिए पसंद करते हैं जिसमें हम नए नए इनोवेशन करते जाएं। और यहीं पे OnePlus OnePlus 5 लॉन्च करती है जिसमें दो रेयर कैमरा होता है। ये Apple और सैमसंग के लॉन्च करने के जस्ट एक साल बाद इन्होंने रेयर कैमरा लॉन्च कर दिया था। अब OnePlus जो कि एक छोटी सी कंपनी दो साल पहले शुरू हुई थी, वो अब सैमसंग और Apple को बड़ी टक्कर देना शुरू कर चुकी थी। साल 2017 में अगर हम OnePlus को दुनिया के प्रीमियम स्मार्टफोन्स में देखें तो वो तीसरे नंबर पे आता था Apple और सैमसंग के बाद। लेकिन 2018 में इन्होंने करीब 40% मार्केट शेयर हासिल कर लिया, जिसमें इन्होंने सैमसंग को भी पीछे छोड़ दिया और Apple को भी पीछे छोड़ दिया था। ये इतना ज्यादा मार्केट में पॉपुलर हो चुके थे। इसके बाद इन्होंने मार्केट में OnePlus 7 लॉन्च किया जो कि एक और बड़ा हिट साबित हुआ। इसके साथ ही OnePlus 8 आता है, कीमत उसकी होती है करीब इकतालीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की। और इसी के बाद आ जाता है कोविड, जिसके बाद लोगों की बाइंग कैपेसिटी बहुत कम हो गई थी। और यहीं पे OnePlus ने सोचा कि अगर हम एक बार और बजट फोन लॉन्च करें मार्केट में तो हो सकता है एक हम नया सेगमेंट अपने साथ जोड़ ले। और यहीं पे OnePlus ने OnePlus Nord लॉन्च किया साल 2020 में चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का। इसमें इन्होंने OnePlus 8 के फीचर्स को थोड़े मिनिमाइज किया था, प्रोसेसर को थोड़ा रिड्यूस किया था और मार्केट में इसे डुअल सेल्फी कैमरा के साथ लॉन्च किया गया था। यह फोन बहुत ही खास था क्योंकि ये carlpei जो कि इनके को फाउंडर थे उनका ये आखिरी फोन था, जिसके बाद वो कंपनी छोड़ देते हैं और उन्होंने अपनी दूसरी नई कंपनी बनाना शुरू कर दिया। लेकिन OnePlus Nord के लॉन्च के साथ ही इनका जो फैन बेस था वो उनसे बुरी तरीके से गुस्सा हो गया, क्योंकि उन्होंने देखा कि OnePlus अपना ब्रांड वैल्यू लूज करती जा रही है, इसके साथ ही जो ब्रांड का फोकस है वो भी हटता जा रहा है। ये सबसे ज्यादा मार्केट में फेमस थे अपने प्रीमियम स्मार्टफोन की वजह से, लेकिन ये बजट सेक्शन में बार बार जब भी एंटर करते तो लोगों को लगता कि ये ब्रांड वैल्यू अपनी लगातार गिराते जा रहे हैं। लेकिन OnePlus Nord इनकी मोस्ट सोल्ड स्मार्टफोन में से एक है। साल 2020 का अगर OnePlus का टोटल रेवेन्यू देखें तो उसमें करीब 40% रेवेन्यू इनका OnePlus Nord से आया था। OnePlus यहाँ पे सेल्स तो ज्यादा ला दे रही थी, लेकिन वो सबसे बड़ी जो चीज लूज कर रही थी वो ये थी कि वो Apple और सैमसंग के साथ जहां कंपटीशन में थे उस कंपटीशन से बाहर आके ये बजट स्मार्टफोन के मार्केट में Oppo और Redmi के साथ अब कंपटीशन कर रहे थे। तो यहाँ पे ब्रांड की वैल्यू सबसे ज्यादा गिरी थी, जिसको ब्रांड रियलाइज नहीं कर पा रहा था। लेकिन अगर हम इंडिया के स्मार्टफोन मार्केट को देखें तो सबसे ज्यादा बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स इंडिया के स्मार्टफोन मार्केट को रूल करती है। इसका नाम शायद आपने नहीं सुना होगा, लेकिन यह वही कंपनी है जिसके अंडर में आपका OnePlus phone भी आया करता है, जिसके अंदर Oppo भी आया करता है, जिसके अंदर Vivo भी है और जिसके अंदर आपका Realme का भी फोन है। एक्चुअली इन्होंने अपने अलग-अलग प्राइस रेंज में अपने अलग-अलग ब्रांड लॉन्च किए हुए हैं। इसको समझते हैं। जैसा कि इन्होंने सबसे बजट स्मार्टफोन 10 से पंद्रह हजार, बीस हजार के अंदर की जो कीमत है उसके लिए इन्होंने Realme लॉन्च किया हुआ है, जिसका सीधा कंपटीशन है Redmi से।
इसके साथ ही अगर हम इंडिया का मिड रेंज स्मार्टफोन का सेक्शन देखें जो कि 15,000 से करीब 30,000 के बीच में आता है, वहां पे इन्होंने वीवो और ओप्पो को लॉन्च किया हुआ है। अब अगर इंडिया का जो हम premium segment देखने की कोशिश करें, वहां पे इन्होंने OnePlus को लॉन्च किया है जो कि सीधी टक्कर Apple और सैमसंग को दिया करती है। तो इसी तरह इन्होंने अलग अलग प्राइस स्ट्रेटेजी की मदद से अपने ब्रांड्स को इंडिया में स्टैब्लिश कर रखा है और करीब चालीस परसेंट से ज्यादा मार्केट बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स रूल किया करती है। इसको अगर हम एक और एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करें तो जो हिंदुस्तान यूनिलीवर है वो इंडिया का डिटर्जेंट मार्केट रूल किया करता है, क्योंकि व्हील, रिन और सर्फ एक्सेल ये तीनों ब्रांड इसी कंपनी के हैं। जहां पे व्हील सस्ते डिटर्जेंट पाउडर देती है, वहीं रिन और सर्फ एक्सेल थोड़ा प्रीमियम ऑडियंस के लिए है। इसी तरीके से ये बड़ी जाइंट कंपनियां मार्केट को लीड किया करती हैं। कोविड नाइनटीन के बाद कंपनीज अपनी कॉस्ट कटिंग करने की कोशिश कर रही थी और यहीं पे बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स ने सोचा कि अगर ओप्पो और OnePlus को मर्ज कर दिया जाए तो ओप्पो के पास एक बहुत बड़ी टेक टीम है। इसके साथ ही वो उनके मेंटेनेंस, क्वालिटी एश्योरेंस और डेवलपमेंट में काफी ज्यादा हेल्प कर सकते हैं। इसके साथ ही ओप्पो का ऑफलाइन प्रेजेंस बहुत ज्यादा है, मतलब आप रिटेल स्टोर्स पे अगर जाएं कोई भी मोबाइल फोन खरीदने तो आपको ओप्पो का फोन बहुत ज्यादा मिल जाएगा और यहाँ पे ये OnePlus को बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं उनकी रिटेल प्रेजेंस बनाने में। इसके साथ ही अगर OnePlus ओप्पो से मर्ज होती है तो ओप्पो को भी कई सारे सपोर्ट्स मिलेंगे उनके ब्रांडिंग में, उनके मार्केटिंग में और उनकी ऑनलाइन स्ट्रेटेजी बनाने में, क्योंकि OnePlus का ऑनलाइन प्रेजेंस बहुत ज्यादा है। तो इस तरीके से दोनों कंपनीज बेनिफिट हो सकती हैं। और इसके बाद बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स ने जब दोनों कंपनीज को इंटरनली मर्ज करने की कोशिश किया और इस प्रोसेस में जो सबसे पहला काम किया गया वो ये था कि जो ओप्पो का कलर ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको मर्ज करने की कोशिश की गई OnePlus के ऑक्सीजन ऑपरेटिंग सिस्टम से। दोनों कंपनीज के सेम ऑपरेटिंग सिस्टम रखने का सबसे बड़ा फायदा यह होता कि अगर ओप्पो कोई भी बड़ा इनोवेशन करती है वो चीजें वो इजीली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं OnePlus की तरफ, या OnePlus कोई भी नया चीज लेके आती है तो वो इजीली ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है ओप्पो की तरफ। तो ये एक विन विन स्ट्रेटेजी होती दोनों कंपनीज के लिए। लेकिन ये चीजें इतनी ईजी नहीं रही क्योंकि OnePlus की एक बड़ी कम्युनिटी है जो कि उसके इनोवेशन की वजह से बहुत उसे पसंद किया करती थी। लेकिन उनकी कम्युनिटी ने देखा कि OnePlus अब बिल्कुल ओप्पो जैसा होता जा रहा है। 2017-18 में जहां ये दो रेयर कैमरा के साथ ये गूगल और सैमसंग को बड़ी टक्कर दे रहे थे, वो आज पूरी तरीके से ओप्पो को कॉपी कर रहे हैं। ये बातें लोगों को पसंद नहीं आई। और जब साल 2022 में OnePlus ने अपने कम्युनिटी को एक छोटा सा हिंट दिया कि हम कलर ओएस जो कि ओप्पो का था वो यूज करने जा रहे हैं, इसके बाद कंपनी को काफी बड़े एक बैकलैश का सामना करना पड़ा अपनी कम्युनिटी की तरफ से। जिस बात को कंपनी ने समझते हुए जब अपना अगला फोन लेके आया तो वो सीधे OnePlus 10 सीरीज बिल्कुल ऑक्सीजन ओएस पे लेके आए थे। अब इसके बाद OnePlus ने अपने दो नए और 9 प्रो और 10 प्रो लॉन्च किया जो कि चौंसठ हजार नौ सौ निन्यानवे और छाछठ हजार नौ सौ निन्यानवे की रेंज में था। अब OnePlus अपनी प्राइस स्ट्रेटेजी में ही फंसती जा रही थी। OnePlus पहले एक प्रीमियम स्मार्टफोन लेके आती थी एक अफोर्डेबल प्राइस में, मतलब चालीस हजार से पचास हजार के बीच में एक अच्छा खासा OnePlus phone बना दिया करती थी। लेकिन अब ये वही फीचर्स ये काफी ज्यादा रेट बढ़ा के देने लगे थे। अब ये चीजें अब इनके कस्टमर्स को पसंद नहीं आ रही हैं। ओप्पो एक मिड रेंज फोन बनाया करती है, वहीं OnePlus एक प्रीमियम फोन बनाया करती है। तो अगर इन दोनों कंपनीज का कोलैबोरेशन होता है तो इसकी ब्रांडिंग अच्छी नहीं हो पाएगी।
यहाँ पे इनको अपनी पोजीशनिंग को भी समझना होगा, क्योंकि OnePlus की पोजीशनिंग है एक प्रीमियम स्मार्टफोन की, जो कि सीधे सैमसंग और Apple को टक्कर देता है अपनी प्राइसिंग की वजह से। वहीं ओप्पो का सीधा कंपटीटर Xiaomi है। तो यहाँ पे दोनों कंपनीज की ब्रांड पोजीशनिंग बिल्कुल अलग है। अगर हम इन कंपनीज की ब्रांड पोजीशनिंग थोड़ी समझने की कोशिश करें तो जहां OnePlus इंडिया में एक प्रीमियम स्मार्टफोन है, वहीं साउथ ईस्ट एशियन मार्केट में अगर हम देखें तो ओप्पो एक प्रीमियम स्मार्टफोन की तरह वहां पे पसंद किया जाता है और OnePlus की वहां बहुत ज्यादा सेल नहीं है। तो ये कंट्री टू कंट्री वेरी करता है कि कौन सी कंपनी ने किस तरीके से अपनी पोजिशनिंग बना के रखी है। इंडिया में OnePlus की पोजिशनिंग एक प्रीमियम है और इंडिया के बाहर इसकी प्रीमियम स्मार्टफोन पोजिशनिंग नहीं है। और अभी अगर हम हाल ही में देखें तो OnePlus अपना oneplus11 लॉन्च किया है 56,999 रुपए में। यहाँ पे इन्होंने वही अपना पुराना ऑक्सीजन ऑपरेटिंग सिस्टम ही यूज किया है अपनी कम्युनिटी की वजह से। लेकिन अगर हम OnePlus में अब सबसे बड़ा फॉल देखने की कोशिश करें तो जहां 2018 में ये सैमसंग और Apple को बीट कर चुके थे अपने 40% मार्केट शेयर के साथ, आज वो 20% से भी नीचे जाके इनका मार्केट शेयर गिर चुका है। आज OnePlus के आप सेल बढ़ते हुए देखेंगे, लेकिन वो यहाँ पे बजट स्मार्टफोन के रेंज में अब आके बेचना शुरू कर चुके हैं। उनकी पोजिशनिंग थी वो प्रीमियम स्मार्टफोन बेचा करते थे, लेकिन आज वो पोजीशनिंग पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे OnePlus की इस बिजनेस स्टडी में आप क्या समझे, आइए क्विकली समझने की कोशिश करते हैं सब समराइज करके। OnePlus के पहले स्मार्टफोन से और अभी तक के बीच में हम देखें तो OnePlus अपने कम्युनिटी से बार-बार डिस्कनेक्ट हो जाता है। जहां उनकी जो कम्युनिटी है वो उनको प्रीमियम स्मार्टफोन की वजह से पसंद किया करती है, लेकिन वो बार-बार बजट स्मार्टफोन लाके वो अपना जो मार्केट शेयर है उसमें काफी ज्यादा डेंट लगा देते हैं, जिसके बाद कंपनी फिर से वापस अपने ट्रैक पे आके अपना वही पोजीशनिंग मेंटेन करने की कोशिश करती है। दूसरा सबसे बड़ा अगर हम इनकी प्रॉब्लम देखने की कोशिश करें तो कंपनी अपने फोकस से बार-बार चूक जाती है। कंपनी का बिल्कुल जहां पे फोकस था कि हम इनोवेशन करेंगे, वहीं पे वो फोकस लूज होते हुए ये ओप्पो के साथ मर्ज होने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो प्राइस स्ट्रेटेजी पे थोड़ा सा काम कर सके। यहाँ पे OnePlus को अपनी स्ट्रैटेजी बहुत ही ज्यादा फिगर आउट करनी होगी कि हमारा फोकस क्या था, किस लिए ये कंपनी शुरू हुई थी। ये कंपनी शुरू हुई थी कम्युनिटी से फीडबैक लेके, और आज वो अपनी कम्युनिटी को सुन ही नहीं रहे हैं। वहीं तीसरी अगर हम सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसी से लिंक्ड देखें तो इनकी ब्रांड पोजिशनिंग, इनकी आज ब्रांड पोजिशनिंग पूरी चेंज हो चुकी है। जहां OnePlus की पोजिशनिंग एक प्रीमियम स्मार्टफोन की तरह होती थी, आज वो पोजिशनिंग चेंज होकर ये एक बजट स्मार्टफोन के अंदर आते जा रहे हैं। आप over the period of time देखेंगे अगर OnePlus ने अपनी प्राइस स्ट्रेटेजी और अपने फीचर्स को अपडेट नहीं किया तो over the period of time OnePlus एक बजट स्मार्टफोन मार्केट में बहुत ही जल्दी गिरते हुए आ जाएगी, जो कि उनके मार्केट शेयर से भी साफ दिखाई दे रहा है। आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताइए कि आपको OnePlus का फोन कैसा लगता है, इनकी प्राइसिंग स्ट्रेटेजी आज की डेट में कैसी है और आपने इस बिजनेस case study से क्या सीखा, आप कमेंट ऑप्शन में जरूर बताइएगा। आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को बिजनेस की अच्छी नॉलेज मिल सके और लोग बिजनेस रिलेटेड कंटेंट देखेंगे तो कुछ नया सीखेंगे और कुछ नया इंडिया में चेंज आएगा।